ओम शांति। आज 12 जनवरी 2023 है। जीवन में अनेकानेक परिस्थितियां आती रहती हैं। कुछ परिस्थितियों को हम सहजता से विजय प्राप्त कर लेते हैं, परंतु कुछ में हम फेल हो जाते हैं, घबरा जाते हैं। तो आज के Slogan में ये बात हम जानेंगे कि उन परिस्थितियों में न घबराए, हमेशा विजय को प्राप्त करें, उसकी विधि क्या है। परिस्थितियों में घबराने के बजाय साक्षी हो जाओ तो विजयी बन जाएंगे। ड्रामा के अनेक सीन और सीनरियाँ और माया की अनेक परिस्थितियों के संदर्भ में बाप दादा ने मुरलियों में मुख्य रूप से दो शब्दों का उपयोग किया हुआ है और वो दो शब्द हैं साथी और सारथी। हर कदम में, हर सेवा में बाबा को अपना साथी बनाना और माया के हर परिस्थितियों को देखते हुए साक्षी होना, ड्रामा के हर सीन में साक्षी होना। तो ये दो शब्द हैं, बाप के साथी और परिस्थितियों को देखते हुए साक्षी होना। माया के साधारण और हल्के रूपों को तो हम बच्चे बहुत अच्छी तरह से जान चुके हैं, पहचान चुके हैं। इसीलिए हम ऐसे साधारण माया के रूपों पर विजय भी प्राप्त कर लेते हैं। परंतु जब कभी माया अपना विकराल रूप अचानक हमारे सामने प्रकट कर देती है, तब हम बच्चे भी घबरा जाते हैं और घबरा करके बाबा को भूल जाते हैं, बाबा को साथ रखना भूल जाते हैं। इसलिए साक्षीपन की स्थिति से भी हम नीचे उतर जाते हैं। इसीलिए बाबा हमें मुरलियों में एक गुप्त राज, माया की एक गुप्त रहस्य हम बच्चों से साझा करते हैं। और वो गुप्त रहस्य क्या है? बाबा कहते बच्चे, जो माया है, अभी माया ऐसी हो गई है जो उनके अंदर कोई ताकत शेष नहीं रह गई है। भले ही ऊपर से वे अपना रूप शेर का विकराल रूप दिखाती हैं, परंतु अंदर से वे भीगी बिल्ली भी नहीं हैं, सिर्फ पेपर टाइगर हैं। परंतु माया चतुर है, माया होशियार है, इसलिए बाबा के बच्चों को डराने के लिए ये विकराल रूप दिखाती है और बच्चे भी माया के उस विकराल रूप को देख करके घबरा जाती हैं।
क्योंकि ये बात, ये रहस्य, माया का जो रहस्य है, उस समय पर भूल जाती है। तो हमें इस बात को सदा स्मृति में रखना है कि माया बहुत कमज़ोर है और मैं आत्मा मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। इस स्मृति स्वरूप में रह कर के परिस्थितियों को हम सामना करते हैं तो बाप को भी हम भूलेंगे नहीं, बाप को सदा साथी बनाएंगे और हर परिस्थितियों को साक्षी होकर के देख पाएंगे, तभी हम सदा विजयी बनेंगे। तो आइए आज सारा दिन इस बात पर अटेंशन दें। ओम शांति।